अटल के जन्म दिन पर वर्जुल मीटिंग के माध्यम से पियम मोधी ने किसानों को किया सम्बोधित स्वर्गिय मानेनी स्रधे अटल बिहारी बाजपेई के जन्म दिवस पर वर्जुल मीटिंग उर्वार रामनगर सीदला धाम में आयोजित हुआ वर्जुल मीटिंग प्वारा देश के प्रधान मंत्री नरेंडर मोधी ने रामनगर उर्वा मंडल में किसानों से रूबरू होकर सम्बानित किसानों को किसान सम्मान निधी के संबंध में बता कर करोडों रुपै किसानों के सम्मान निधी में अग्रसारित किया इसके बाद समस्त किसान भाईयों ने नयक्रिसी कानून के संबंध में बता कर किसान भाईयों का भ्रम दूर करने की कोशिश की और किसान भाईयों के उपच को देश के किसी कोने में बेचने के लिए सरकार उनके पक्ष में है बिचौलियों और दलालों को दूर करने की पूर सदक्ष ने बाचपेई जी के प्रतिमा पर माले अरपन कर स्रधा सुमन अरपित किया वर्चुल मीटिंग में सरकार के छे वर्ष के विकास कार्यों वा तीन वर्ष के प्रदेश सरकार के विकास कार्यों को बताएं कि सरकार विकास के कटि बद्ध है उर्वा रामनगर कारेक्रम में उपस्तित उर्वा मंडल के अध्यक्ष, संजै केश्री उनके साथ सहयोगी, पददिकारी राम मिलन गुरु उपाध्यक्ष, रीता सिंग उपाध्यक्ष, वेदा नंद मिस्ट्र उपाध्यक्ष, कुल्दीप महामंत्री मंडल के समस्त बूत अध्यक्ष, सेक्टर प्रभारी वा साथ में अधिक से अधिक किसान भाईयों ने हिस्सा लिया, समस्तिकारिक्रम उर्वा मंडल के रामनगर यमुनापार प्रियागराज में संपन हुआ, प्रियाग एक्स्प्रेस निउस के लिए प्रियागराज से गिरीश चंद्र सर्मा की कास्टर पूट